कैसे हो सब लोग? चलो आज मैं तुम सबको एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं जो है तुम्हारे Board exams के रिलेटेड। अभी लास्ट लास्ट 40 डेज 50 डेज अप्रॉक्स रहते हैं अपने हमेशा, तो हमेशा अपने को प्रॉब्लम होती है क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कब पढ़ूँ, कितना पढ़ना बाकी है, कितना पढ़ना हो गया, कौन सा सब्जेक्ट कब करना है, कौन सा सब्जेक्ट कितने टाइम में अलॉट करना है, वो सब तुम इजीली कर सकते हो। Myself Rohit Tapadia from Shapers Education. मेरा फर्स्ट वीडियो तो सबने बहुत देखा, सबने बहुत लाइक किए, कमेंट किए, बहुत अच्छा लगा मुझे वो देख के। इसलिए तुम्हारे लिए आज मैं एक नई चीज़ लेके आ रहा हूँ, time table, कि अपना डेली रूटीन क्या होना चाहिए for board exams, last 50 days, last 40 days कैसे पढ़ना है सबको, सबको कैसे मैनेज करने हैं सारे सब्जेक्ट्स। उसके लिए आज तुमको मैं एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ, time table. Time table मतलब डेली रूटीन के तुमको डेली क्या करना है, कैसे सब्जेक्ट मैनेज करना है, कितने घंटे पढ़ना है, कितनी पढ़ाई करनी है, मैथ्स की प्रैक्टिस कितनी करनी है, साइंस के न्यूमेरिकल्स कितने करने हैं, वो सब के लिए मैं आज तुमसे एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस कर रहा हूँ। चलो नॉर्मली क्या होता है, अपने लास्ट 40 डेज 50 डेज में अपने पास कुछ काम नहीं होता है, पूरे दिन 24 आवर्स घर पे होते हैं, ना स्कूल जाना है, ना स्कूल से लेना देना है, ना प्री बोर्ड से लेना देना है, अपने को सिर्फ और सिर्फ सेल्फ स्टडी से ध्यान रखना है। रिवीजन अपने को अपना सबसे बेस्ट करना होता है। तो रिवीजन करने के लिए सब लोग क्या होते हैं, पजल्ड होते हैं बहुत, कि मैं कभी साइंस का एक चैप्टर लेके बैठते हैं, दो दिन दो मिनट घुमाया बुक, लगता है हो गया अपना काम, रख दिया उसको। अगले दिन वापस लिया वही चैप्टर, वापस घुमाया, वापस रख दिया। एक ही चैप्टर कितनी बार रिवीजन करना है, कौन सा सब्जेक्ट को ज़्यादा फोकस करना है। तो मैं मेनली तीन सब्जेक्ट्स के हिसाब से फोकस करके बता रहा हूँ। वो तीन सब्जेक्ट्स को तुम रोटेट भी कर सकते हो इजीली, कोई भी नया चैप्टर, कोई भी नया सब्जेक्ट तुम लोग अपने हिसाब से ले सकते हो। पर अगर एक दिन में अगर कोई तीन सब्जेक्ट पढ़ना चाहे और पूरे तुम्हारे पास 24 आवर्स है, तो तुम क्या पढ़ना चाहोगे, कैसे पढ़ना चाहोगे, उसके बारे में आज मैं बता रहा हूँ। चलो मैं time table के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। Time table मतलब डेली रूटीन, तुम्हारे 24 आवर्स कैसे तुमको पढ़ना है, कौन सा सब्जेक्ट करना है, उसके बारे में जस्ट एक ओवरव्यू बता रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल अपनी सुबह होती है 7 बजे, नहीं होती है तो होने की आदत बना लो। Board exam देने जा रहे हो, 10th और 12th के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, समझ रहे हो। तो वो चीज़ की आदत बना लो कि अगर सुबह 7 बजे नहीं उठते हो तो 7 बजे उठने की सबसे पहले आदत बना लो, क्योंकि सुबह अगर पढ़ोगे, लर्न करोगे कोई भी चीज़, तो वो बहुत अच्छे से लर्न होती है, ठीक है, ऐसा मानना है सबका। तो सुबह 7 से 9 तुमको आराम से लर्निंग सब्जेक्ट करना है। लर्निंग सब्जेक्ट का मतलब क्या हुआ, कोई भी सब्जेक्ट ले लो, साइंस, एसएस, हिंदी, गुजराती लेने का कोई मतलब नहीं है। तो मेन सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है साइंस और एसएस। एक चैप्टर लेके बैठो, फॉर एग्जाम्पल तुम इलेक्ट्रिसिटी लेके बैठे, ठीक है, पढ़ लिया 2 घंटे अच्छे से लर्न कर लिया अच्छे से, तुमको लग रहा है हाँ यार मैंने बहुत अच्छे से लर्न कर लिया है वो चैप्टर। 2 घंटे से ज़्यादा सिटिंग नहीं बैठ पाओगे और ना बैठने की ओवर एक्टिंग करना। 2 घंटे पढ़ लिए, तुम्हारा काम हो गया। सबसे फ्रेश चैप्टर हर दिन अपने मॉर्निंग में होना चाहिए। वो 2 घंटे एक इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर पढ़ा फॉर एग्जाम्पल तुमने, ठीक है। उसके बाद 9 से 10 थोड़ा टाइम पास कर लो, मस्ती धमाल कर लो, खाना पीना नाश्ता हो गया तुम्हारे लिए, ठीक है, फ्रेश हो गए, नहा लिए धो लिए, थोड़ा मंदिर चले जाने का, मंदिर जाने से पुण्य कमाओगे तो board exam में बहुत फर्क पड़ेगा, समझ रहे हो। 10 से 12 जो हमने चैप्टर पढ़ा था इलेक्ट्रिसिटी, जो हमने इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर का पूरा लर्निंग किया था, उसके न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस कर लो, उसके रिवीजन कर लो, या गिनती के 2-3 पेज बाकी है तुम्हारे लर्न करने तो उसको पढ़। इन शॉर्ट 4 आवर्स एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को देना है तुमको पर डे, 4 आवर्स एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को तुमको देना है पर डे। जैसे मैंने 4 घंटे साइंस को दिया, बस एक चैप्टर कर लिया बहुत है। अब ये मत सोचना साइंस ही पूरा एक दिन में खत्म करना, नहीं नहीं, इतनी जल्दी नहीं है अपने को, 50 दिन बाद board exam दे रहे जा रहे हैं, समझ रहे हो सबके सब। तो इलेक्ट्रिसिटी तुम्हारा 4 घंटे मेरे हिसाब से मैक्सिमम है जो तुमको लर्न करने में लगेंगे। Clear all of you. Revision में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है न्यूमेरिकल्स, फॉर्मूलेज, डेरिवेशंस, ये 3 चीज उस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट चीजों में गिना जाता है। तुम 12 बजे तक मेरे हिसाब से मोस्टली फ्री हो जाओगे। 12 से 1 लंच करो, 1 घंटा लंच में लगता नहीं है पर ठीक है, टीवी देख लिया थोड़ा, टीवी देखते देखते लंच करने की आदत है अपनी सबकी, तो वो तो रहेगी रहेगी। थोड़ी मस्ती कर ली, थोड़ा मोबाइल चला लिया, नो प्रॉब्लम, अपन ने 4 घंटे पढ़ लिए। सोचो जब तुम्हारा मॉर्निंग होता है 10 बजे लोगों का, तब तक अपने 12 बजे तक तो 4 घंटे भी हो जाएंगे अपने, एक चैप्टर भी लर्न हो जाएगा, और वो भी इलेक्ट्रिसिटी जैसा चैप्टर, वो भी साइंस जैसा सब्जेक्ट का तुम रिवीजन कर लोगे विद इन 4 आवर्स। तो इसलिए बोलता हूँ मॉर्निंग जल्दी उठने का सबसे बड़ा यूज यही है कि जब तक लोग उठेंगे तब तक तुम एक चैप्टर कंप्लीट करके बैठ जाओ, तो वो अपने लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। क्लियर? 1 बजे तक तुम्हारा खाना पीना हो गया सबका। मेरा ये मानना है नॉर्मली कि दोपहर में 1 घंटा 1.5 घंटा सो जाने का, पावर नैप बोलता हूँ उसको मैं, कि हाँ एक फ्रेश नींद ले ली, क्योंकि सुबह जल्दी उठोगे तो नींद की जरूरत तो पड़नी ही पड़नी है। तो एक डेढ़ घंटे के आराम से एक पावर नैप ले लो कि चलो 1.5 घंटे में फ्रेश हो गया, वापस 1:30 बजे उठ के जब भी अपना time table है, जो अपना time table सेट किया है, फॉर एग्जाम्पल तुम 2:30 बजे उठ गए वापस, तो 2:30 से 3 थोड़ा फ्रेश हो गए, नाश्ता वास्ता कर लिया, जूस, ठीक है, फ्रूट्स, ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ है board exams के लिए, बीमार नहीं पड़ना है अपने को, समझ रहे हो। ये time table जब भी चलेगा जब 50 दिन अपने पास पूरे रहेंगे। तुम बीमार पड़ गए, तुम 7 दिन घूमने चले गए, तो ये सब वेस्ट है अपने लिए, फिर अपनी पढ़ाई पूरी board exams की वेस्ट हो जाएगी। Clear all of you. 3 बजे तक मेरे हिसाब से टाइम पास करना है तुमको। सुबह 4 घंटे की अपनी पढ़ाई हो गई, 12 से दिन अपन ने टाइम पास भी कर लिया, समझ रहे हो। अब 3 बजे बाद अपना वापस शेड्यूल चालू करना है अपने को। 3 बजे बाद सबसे पहले क्या करना है, वापस एक नया सब्जेक्ट लिखो, एक नया चैप्टर लेके बैठो, 3 टू 5, 3 से 5 एक नया चैप्टर, एक नया सब्जेक्ट। मेरा मानना है एसएस लेके बैठ जाओ, एसएस में इको ले लो, जियो ले लो, सिविक्स ले लो, कोई भी ले लो, कोई टेंशन नहीं है। क्यों मैंने हिस्ट्री नहीं बोला, क्योंकि तु-, सुबह तुमने इलेक्ट्रिसिटी ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, दोनों भारी सब्जेक्ट एक साथ करने का नहीं।
समझ रहे हो? जियो का एक छोटा सा चैप्टर ले लो, एक बड़ा सा चैप्टर ले लो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। थ्री टू फाइव में मेरे हिसाब से मोस्टली वो चैप्टर तुम्हारा पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं होगा तो डोंट वरी, आगे मैंने रिवीजन का टाइम रखा है, रिवीजन के टाइम में रिवीजन करना है अपने को वापस से। और जियो करो तो मैप वर्क का सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना कि कौन से चैप्टर में से मैप की प्रैक्टिस करनी है, मैप किसमें से आने वाला है, किसमें से नहीं आएगा, वो अपने लिए उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थ्री टू फाइव, अब नॉर्मली पाँच बजे बाद खेलने के कोड तो होता ही है सबको, शौकीन जो बोलते हैं खेलने का शौक सब में है मेरे हिसाब से। फाइव टू सिक्स खेलना भी चाहिए, मैं अपोज नहीं करता हूँ कभी भी कि नीचे मत खेलो, आउटडोर एक्टिविटीज़ खेलो, cricket, badminton, X Y Z, बहुत सारी चीज़ें तुम्हारे पास। एक घंटे फ्रेश होके आने का हमेशा, ठीक है। फाइव टू सिक्स तुम लोग फ्रेश होके आ गए, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें तुमको। पाँच से छः आराम से एक घंटे खेल के वापस आ गए। छः से आठ, अब किसी किसी के यहाँ पे ट्यूशन का दिक्कत हो सकता है कि दो घंटे ट्यूशन भी तो होती होगी किसी के। अगर ट्यूशन नहीं है, सेल्फ स्टडी है पूरा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिक्स टू एट वापस जो एस एस का चैप्टर तुमने रिवीजन चालू किया था, जो लर्न किया था, उसको कंप्लीट करो और रिवीजन के साथ उसको पूरी फाइल अप कर दो उसको। इन शॉर्ट आठ बजे तक तुम्हारे दो चैप्टर कंप्लीट हो जाएँगे। और आधे बच्चे सोच रहे होंगे हमारा ट्यूशन होता है दो घंटे का, तीन घंटे का, हम कैसे करेंगे? टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, मैंने सबके लिए सोचा है, ठीक है। अभी आगे और देखते जाइए, उसमें तुम्हारे लिए और टाइम ही टाइम है मेरे हिसाब से। तुम अगर हँसते खेलते खेलोगे, पढ़ोगे तो भी आराम से तुम्हारा काम हो जाएगा, समझ रहे हो। Eight, eight to nine dinner time, normally dinner करते हैं रात को सब एक बार, तो आठ से नौ डिनर हो गया। कोई तारक मेहता देखता है तारक मेहता देख लो, कोई सीआईडी देखता है सीआईडी देख लो, या फैमिली टाइम। तो एक घंटा तुम्हारे पास वापस फ्रेश होने का टाइम है। नौ बजे बाद, नौ से दस, ये मैंने एक घंटा उसके लिए रखा है जो ट्यूशन था उनका दो घंटे का। इस एक घंटे में तुमको रिवीजन करना है। रिवीजन मतलब पूरे दिन का मैं तो बोल दूँ, किसी को लग रहा है नहीं मेरा इलेक्ट्रिसिटी अच्छे से नहीं पड़ा हुआ, किसी को लग रहा है मेरा जियो में मैप बाकी है, तो ये एक घंटा तुमको सुबह का अभी से लेके पूरा का पूरा रिवीजन करना है। जो भी तुमने मेहनत की है, जो भी तुमने पूरे दो चैप्टर लर्न किए हैं दिन के अंदर, पूरा का पूरा एक घंटे में रिवीजन कर लो। या जो तुम्हारा वीक पॉइंट लग रहा है तुमको कि मेरे को ये वापस रिवीजन करना चाहिए, वो वापस रिवीजन करना चाहिए, वो तुम्हारे लिए एक घंटा और मिलेगा। अब तुम तो सोच रहे हो मैथ्स तो अभी तक आया ही नहीं है, मैथ्स कब पढ़ेंगे, मैथ्स कब पढ़ेंगे, मैथ्स कब पढ़ेंगे। अब बस रात मैथ्स के लिए है पूरी की पूरी रात मैथ्स के लिए, मतलब दस बजे बाद तुम मैथ्स लेके बैठो, फिर है जब तक है जान। जब तक है जान मतलब मेरा मानना है अगर तुम दोपहर में एक घंटे का पावर नैप लोगे तो तुम एक बजे तक आराम से जग सकते हो, तुमको एक बजे तक कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। तो दस से एक कितने घंटे होते हैं भाई लोगों? तीन। तीन घंटे अगर तुम मैथ्स की डेली प्रैक्टिस करोगे तो मैं इतना बोल सकता हूं तुमको सौ मार्क लाने से कोई नहीं रोक सकता। देखो मैथ्स में सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, तुम जितना पढ़ोगे उतना तुम्हारा वो स्ट्रांग होगा, और जितना तुम छोड़ोगे उतना वो तुम्हारा वीक होगा।
आधे बच्चों की दिक्कत क्या है, मैथ्स हमको तो आता ही नहीं है सर, बुक बंद कर दी, खत्म हो गया हमारा काम। अरे नहीं आता है तो पढ़ना पड़ेगा ना, पढ़ो, कंप्लीट इट आउट, प्रैक्टिस करो, कंप्लीट इट आउट। ट्यूशन जाते हो ट्यूशन वाले का माथा खाओ, स्कूल जाते हो स्कूल वाले का माथा खाओ, पर कंप्लीट तो अपने को ही करना पड़ेगा, ये मान के चलो सबके सब। 10 से 1 3 घंटे अगर तुम डेली मैथ्स करोगे, सोचो अपने पास इतने सारे चैप्टर्स है मैथ्स में, पॉलिनोमियल, लीनियर इक्वेशन, क्वाड्रेटिक, सब कुछ तुम प्रैक्टिस कर सकते हो। डेली अगर 3 घंटे प्रैक्टिस करोगे तो तुमको कभी मैथ्स में प्रॉब्लम आने वाली नहीं। ये तो लास्ट 50 डेज की बात कर रहा हूं मैं, पूरे साल तुमने कुछ नहीं किया तो भी मैं बता रहा हूँ लास्ट 50 डेज, लास्ट 40 डेज अगर तुम ये time table फॉलो कर लोगे तो बोर्ड में 80% तो इजीली स्कोर करोगे। इजीली मतलब इजी। और ये किसके लिए बोल रहा हूँ? सबके लिए। जो 50 वाला है जिसने कुछ नहीं पढ़ा है वो भी, जो 90 वाला है अगर वो ऐसे पढ़ लेगा तो वो 95 भी लेके आ सकता है। उसको 5% कब इंक्रीमेंट करके जाएगा वो पता भी चलने वाला नहीं। तो ये time table सबके लिए है, average, below average, poor, more than smart, सबके लिए ये time table यूज कर सकते हो। तो खाली तुमको मैनेज करना है तुम्हारे टाइमिंग हार्स, तुम्हारे मस्ती का टाइम, तुम्हारा फ्रेश कब होना है, कब तुमको वापस लर्न करने बैठना है। जितने ज्यादा जल्दी फ्रेश होंगे उतने जल्दी नया चैप्टर लेके बैठना है। जैसे ही नए चैप्टर लेके बैठे हो, 2 घंटे बोल बोल के लर्न करो, घूम घूम के लर्न करो, कैसे भी करो, पर लर्न करना है। अपना टारगेट हो जाए 2 घंटे में पूरा चैप्टर कंप्लीट करना। फिर भी बाई चांस नहीं हुआ, फोन आ गया किसी का, एक्स वाई जेड कोई भी रीजन हुआ, इसलिए मैंने बैकअप रिवीजन भी रखा है। इसलिए मैंने क्या रखा है, बैकअप रिवीजन। बैकअप रिवीजन किसके लिए काम आएगा? यही कि तुम्हारी कोई भी चीज मिस हो जाती है तो उसको वापस पढ़ लो उसके अंदर। फॉर एग्जाम्पल 10 से 1 तुमने अगर मैथ्स की प्रैक्टिस कर ली, मेरा मानना है 3 घंटे में तुम कम से कम 50 सम कर सकते हो। टेक्स्ट बुक के examples very most important, chapters very most important, कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है वो सब मैं नेक्स्ट वीडियो में वापस बताऊंगा। ये खाली तुमको एक डेली रूटीन दे रहा हूं मैं कि तुमको पढ़ाई कैसे स्टार्ट करनी है, सर तुमको पढ़ना कैसे है, तुमको तुम्हारा डेली रूटीन क्या बनाना है, पूरे दिन कैसे निकालना। अब सोचो 1 बजे अगर तुम सो जाओगे, तुम्हारे पास 7 बजे तक का टाइम है, 6:30 उठो, आधे घंटे फ्रेश हुए, 7 बजे वापस पढ़ने बैठ गए। इन शॉर्ट तुम्हारे पास सब कुछ बहुत है। अगर मैं एक समअप लूँ कि मैंने मेरे time table में कितने टाइम रखा है सबके लिए, टोटल पढ़ाई का अगर मैं देखना चाहूँ, टोटल आवर्स फॉर स्टडीज 11 से 12 घंटे के तुम अप्रॉक्स पढ़ाई करते हो। अप्रॉक्स पढ़ाई 11 से 12 घंटे, जिसमें हर 2 घंटे बाद तुमको 1 घंटे का रिफ्रेशमेंट टाइम दिया है मैंने। मतलब ऐसा कुछ नहीं कि मैं तुम पे हथौड़ा मार रहा हूँ कि पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, ऐसा कुछ नहीं। पर पढ़ना तो सबको पड़ेगा अगर बोर्ड में रिजल्ट लाना है, अगर पापा की दुकान ही जाके बैठना है, अगर कुछ काम करना ही है, पढ़ाई करनी ही नहीं है, तो उसके लिए time table का कुछ काम नहीं आने वाला है, समझ रहे हो। पर 10th के बिना कुछ नहीं, बोर्ड के बिना कुछ नहीं, ये मान के चलना है अपने सब। Yes all of you. Total hours of studies 11 to 12 hours. एक एवरेज बच्चे के लिए 11 से 12 घंटे बहुत होता है। Board exams के लास्ट के 40-50 दिन पढ़ना कंपलसरी है। अगर मैं देखूँ टोटल मस्ती, मस्ती मतलब खाना पीना खेलना कूदना सब आ गया, वो भी मैंने सोचो 5 घंटे रखे तुम्हारे पास। 4 टू 5 आवर्स मतलब किसको बोलते हैं, board exams तक के लिए तुम्हारे पास 4 से 5 घंटे टाइम वेस्ट करने को है। ये टाइम वेस्ट वाले टाइम गिन रहा हूं मैं, समझ रहे हो। खाना पीना हो गया, मस्ती हो गई, धमाल हो गया, खेलना हो गया, कूदना हो गया, सब कुछ आ गया इसमें तुम्हारे लिए।
Clear all of you? अब एक लास्ट होता है टोटल सोना। सोना इंपॉर्टेंट है, वो भी तुम्हारे लिए मैंने सात घंटे रखे कम से कम। रात को हो गया एक से छः, पाँच घंटे से छः घंटे रात के हो गए, दोपहर में एक से डेढ़ घंटा हो गया। मतलब तुमको मैंने कहीं बर्डन नहीं दिया है, कहीं तुमको ओवर प्रेशराइज नहीं किया है मैंने। तुम अगर देखो तो ग्यारह से बारह घंटे पढ़ रहे हो, मतलब तुम टोटल ट्वेंटी फोर आवर्स में से फिफ्टी परसेंट ही पढ़ाई में दे रहे हो, बाकी फिफ्टी परसेंट मस्ती धमाली है अपने पास अभी भी। समझ रहे हो सबके सब? तो ये मत सोचना प्रेशराइज time table है, ये प्रेशराइज time table बिल्कुल नहीं है। कूल, एकदम रिफ्रेश होके पढ़ोगे तो मजा आएगा पढ़ाई का। अगर इतना फॉलो कर लिया तो मेरे हिसाब से इससे ऊपर तुमको कोई जरूरत नहीं है। ये तुम्हारे लिए भगवान जैसी चीज है कि तुम इतना करोगे तुम्हारा पूरा काम हो जाएगा। बारह घंटे, ग्यारह घंटे, लास्ट के चालीस पचास दिन अगर तुम पढ़ लिए, काम हो गया। तुम सोचो मैंने हर सब्जेक्ट को कितना टाइम दिया, फोर आवर्स पर सब्जेक्ट, दिन में बारह घंटे पढ़ लिए, यस। अगर फोर आवर्स में पर चैप्टर में लर्न कर रहा हूँ, हर सब्जेक्ट का एक चैप्टर में अगर लर्न कर रहा हूँ, मान रहे हो मेरी बात, तो दिन में कितने चैप्टर हो गए? तीन चैप्टर हो गए। एक दिन में तीन चैप्टर करना मतलब पंद्रह दिन में तुम फोर्टी फाइव चैप्टर्स कर सकते हो। समझो, चलो पांच दिन एक्स्ट्रा दे दिए, बीस दिन में फोर्टी फाइव चैप्टर्स इजीली कर सकते हो। यस। अपने तीन मेन सब्जेक्ट में चैप्टर्स कितने हैं? पंद्रह, सोलह, पंद्रह, मतलब तुम्हारा काम तो हो गया। समझ रहे हो सबके सब? तो ये time table तुम्हारे लिए मोर देन इनफ है। और अभी तक ऐसा कोई नहीं कि पचास दिन के पहले कि किसी को एक भी चैप्टर नहीं आता है, ऐसा कोई बैठा नहीं होगा मेरे हिसाब से यहाँ पे, ऐसा समझ रहे हो? तो तुमको सब कुछ आता तो है, किसी को फोर्टी परसेंट आता होगा, किसी को फिफ्टी परसेंट आता है सब्जेक्ट, किसी को एटी परसेंट वो सब्जेक्ट आता होगा। तो बस डेली फोर आवर्स पर सब्जेक्ट, ये time table दिमाग में लगा लो सब लोग, तुम्हारा सब काम हो जाएगा, तुम्हारा सब रिवीजन हो जाएगा। बस इसको फॉलो करो फोर्टी डेज के लिए या फिफ्टी डेज के लिए, उसके बाद रिजल्ट के बाद अपने मिलेंगे कि क्या होता है क्या नहीं होता है तुम्हारे साथ। क्लियर ऑल ऑफ यू? ठीक है, सबका एक ही मकसद है कि हमको time table फॉलो करना है। घर के अंदर दीवार जो है तुम्हारा स्टडी टेबल वहां पे लगा लो, तुम्हारा रूम है अगर चाइल्ड रूम चिल्ड्रन रूम वहां पे लगा लो। समझो, खाली पढ़ना है चालीस दिन पचास दिन और कुछ काम नहीं करना, हमको सब कुछ रिवीजन अच्छे से करना है। ये हमारा सबसे पहला मोटो होगा। पेपर प्रैक्टिस कैसे करनी है, कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है, किसकी कहाँ से प्रैक्टिस करनी है, वो सब मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ कि कितने पेपर सॉल्व करने हैं, कितना टाइम तुमको हर सब्जेक्ट को देना है, सब कुछ मैं बताऊँ। पर तुम्हारा अभी सबसे मेन टारगेट है विद इन ट्वेंटी डेज तुम पूरे तीनों सब्जेक्ट का रिवीजन कर सकते हो। मतलब अभी मैं जिस हिसाब से बात करूँ, लॉकडाउन चल रहा है तो दस अप्रैल तक का लॉकडाउन दिया है, तुम दस अप्रैल तक अगर पूरा पढ़ लोगे तो तुम्हारा पूरा काम आराम से हो सकता है। क्लियर ऑल ऑफ यू? तो ये फॉलो तुमको पूरा करना है। दस अप्रैल तक बीस दिन है तुम्हारे पास, एक दो दिन होली के मैंने हटा दिए हैं, तीनों सब्जेक्ट का फुल रिवीजन करना है। मेरे बच्चे तो कर ही रहे हैं सारे के सारे सेपराइट्स, नॉन सेपराइट्स को भी मैं बोल रहा हूं कि सब कुछ अच्छे से कंप्लीट करना है। All the best for your board exams. वापस मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो पे। All the best.